आज 20 सितंबर 2024 बावा के महावाक्य मीठे बच्चे तुम्हें बाप समान खुदाई खिदमत कार बनना है प्रशन ये पुरसोतम संगम युग ही सबसे सुहावना और कल्यान कारी है कैसे? उत्तर इसी समय तुम बच्चे इस्त्री और पुरुष दोनों ही उत्तम बनते हो ये संगम युग है ही कल्युग अंत और सत्युग आधी के बीच का समय इस समय ही बाप तुम बच्चों के लिए इसवर्य यूनिवर्सिटी खोलते हैं जहां तुम मनुस्य से देवता बनते हो ऐसी यूनिवर्सिटी सारे कल्प में कभी नहीं होती इसी समय सबकी सद्गती होती है ओम शांती रुहानी बाप रुहानी बच्चों को बैठ समझाते हैं यहां बैठे बैठे एक तो तुम बाप को याद करते हो क्योंकि वह पतित पावन है उनको याद करने से ही पावन सतो प्रधान बनने की तुम्हारी एम है ऐसे नहीं सतो तक एम है सतो प्रधान बनना है इसलिए बाप को भी जरूर याद करना है फिर स्वीट होम को भी याद करना है क्योंकि वहाँ जाना है फिर माल मिलकियत भी चाहिए इसलिए अपने स्वर्ग धाम को भी याद करना है क्योंकि ये प्राप्ती होती है बच्चे जानते हैं हम बाप के बच्चे बने हैं बरोबर बाप से शिक्षा लेकर हम स्वर्ग में जाएंगे नंबर वार पुरुसार तनुसार बाकी जो भी जीव की आत्माएं हैं वह शान्ती धाम में चली जाएंगी घर तो जरूर जाना है बच्चों को ये भी मालूम हुआ अभी है रावन राज्य इसकी भेंट में सत्युक को फिर नाम दिया जाता है राम राज्य दो कला कम हो जाती हैं उनको सूर्यवनशी उनको चंद्रवनशी कहा जाता है जैसे क्रिश्चन की डिनाइस्टी एक ही चलती है वैसे ये भी है एक ही डिनाइस्टी परन्तु उसमें सूर्यवन्शी और चंद्रवन्शी हैं ये बातें कोई भी शास्त्रों में नहीं है बाप बैट समझाते हैं जिसको ही ज्ञान अत्वा नौलेज कहा जाता है सुर्ग स्थापन हो गया फिर नौलेज की दरकार नहीं ये नौलेज बच्चों को पुरुसोतम संगम युग पर ही सिखलाई जाती है तुम्हारे सेंटर्स पर वा मिूजियम में बहुत बड़े बड़े अक्षरों में जरूर लिखा हुआ हो कि बहनों और भाईयों ये पुरुसोतम संगम युग है जो एक ही बार आता है पुरुसोतम संगम युग का आर्थ भी नहीं समझते हैं तो ये भी लिखना है पुरुसोतम संगम युक पर ही आता हूँ तो संगम युक का अर्थ भी समझाया है वैश्यालय का अंत शिवालय का आदी इसको कहा जाता है पुरुसोतम संगम युक यहां सब हैं विकारी वहां सब हैं निर्विकारी तो जरूर उत्तम तो निर्विकारी को कहेंगे न पुरुस और इस्त्री, दोनों उत्तम बनते हैं, इसलिए नाम ही है पुरुसोतम इन बातों का बाप और तुम बच्चों के सिवाए किसों को पता नहीं कि ये संगम युग है किसके खयाल में नहीं आता है कि पुरुसोतम संगम युक कब होता है अभी बाप आए हुए हैं वह मनुसिस रष्टी का बीज रूप उनकी ही इतनी महिमा है वह ज्यान का सागर आनंद का सागर है पतित पावन है ज्यान से सद्गती करते हैं ऐसे तुम कभी नहीं कहेंगे कि भक्ती से सद्गती ज्यान से सद्गती होती है और सद्गती है ही सत्युग में तो जरूर कलियुक का अंत और सत्युग आदी के संगम पर आएंगे कितना कलियर कर बाप समझाते हैं नए भी आते हैं भूबहु जैसे कल्प कल्प आये हैं आते रहते हैं एक को थोड़े ही पढ़ाएंगे एक पढ़ते हैं फिर इन द्वारा तुम पढ़कर औरों को पढ़ाते हो इसलिए यहां यह बड़ी यूनिवर्सिटी खोलनी पढ़ती है सारी दुनिया में और कोई यूनिवर्सिटी है ही नहीं न कोई दुनिया में जानता है कि इश्वर यूनिवर्सिटी भी होती है अभी तुम बच्चे जानते हो गीता का भगवान शिव आकर यह यूनिवर्सिटी खोलते हैं नई दुनिया का मालिक देवी देविता बनाते हैं इस समय आत्मा जो तमो प्रधान बन गई है फिर उसको ही सतो प्रधान बनना है इस समय सब तमो प्रधान है न भल कई कुमार भी पवित्र रहते हैं कुमारिया भी पवित्र रहती हैं सन्यासी भी पवित्र रहते हैं परंतु आजकल वे पवित्रता नहीं है पहले पहले जब आत्माय आती हैं वो पवित्र रहती हैं फिर आपवित्र बन जाती हैं क्योंकि तुम जानते हो सतो प्रधान सतो रजो तमों से सब को पास होना होता है अंत में सब तमो प्रधान बन जाते हैं अभी बाप सम्मुख बैट समझाते हैं ये ज़ाड तमो प्रधान जड़डी भूत अवस्था को पाया हुआ है पुराना हो गया है तो जरूर इनका विनाश होना चाहिए ये है विराइटी धर्मों का ज़ाड इसलिए कहते हैं विराट लीला कितना बड़ा बेहद का ज़ाड है वह तो जड़ ज़ाड होते हैं जो बीज डालो वह ज़ाड निकलता है ये फिर है विराइटी धर्मों का विराइटी चित्र हैं सब मनुश्य, परंतु उनमें वेराइटी बहुत है, इसलिए विराट लीला कहा जाता है, सब धर्म कैसे नंबर बार आते हैं, ये भी तुम जानते हो, सब को जाना है, फिर आना है, ये ड्रामा बना हुआ है, है भी कुदरती ड्रामा, कुदरत ये है, जो इतनी छोटी सी आत्मा अथवा परमात्मा में कितना पार्ट भरा हुआ है, परमात्मा को मिलाकर परमात्मा कहा जाता है, तुम उनको बाबा कहते हो, क्योंकि सभी आत्माओं का वह सुप्रीम बाप है न, बच्चे जानते हैं, आत्मा ही सारा पार्ट बजाती है, मनुश्य ये नहीं जानत वह तो कह देते आत्मा निरलेप है वास्तम में ये अक्षर रोंग है ये भी बड़े बड़े अक्षरों में लिख देना चाहिए आत्मा निरलेप नहीं है आत्मा ही जैसे जैसे अच्छे वा बुरे कर्म करती है तो ऐसा वह फल पाती है बुरे संसकारों से पतित पन पड़त तब तो देवताओं के आगे जाकर उनकी महमा गाते हैं अभी तुमको 84 जन्मों का पता पड़ गया है और कोई भी मनुष्र नहीं जानता तुम उनको 84 जन्म सिद्ध कर बतलाते हो तो कहते हैं क्या शास्त्र सब जूटे हैं क्योंकि सुना है मनुष्र 84 लाख योनिया लेते हैं अभी बाप बैट समझाते हैं वास्तम में सर्वशास्त्र मई स्रोमनी है ही गीता बाप अभी हमको राजयोग सिखला रहे हैं जो 5000 बर्स पहले सिखलाया था तुम जानते हो हम पवित्र थे पवित्र ग्रष्ट धर्म था अभी इनको धर्म नहीं कहेंगे अधर्मी बन पड़े हैं अर्थात विकारी बन गए हैं इस खेल को तुम बच्चे समझ गए हो ये बेहद का ड्रामा है जो हर 5000 वर्स बाद रिपीट होता रहता है लाखों वर्स की बात तो कोई समझ भी न सके ये तो जैसे कल की बात है तुम शिवालय में थ आज वैश्यालय में हो फिर कल शिवालय में होंगे सत्युक को कहा जाता है शिवालय त्रेता को सेमी कहा जाता है इतने वर्स बहां रहेंगे पुनरजन में तो आना ही है इनको कहा जाता है रावन राज्य तुम आधाकल पतित बने अब आप केते हैं गरस्त व्यभार में र कुमार और कुमारियां तो हैं ही पवित्र उन्हों को फिर समझाया जाता है ऐसे ग्रह्ष्ट में फिर जाना नहीं है जो फिर पवित्र होने का पुरुसार्थ करना पड़े भागवान वाच है कि पावन बनो तो बेहद के बाप का मानना पड़े न तुम गरस्त व्यभार में रहते कमल फूल समान रह सकते हो फिर बच्चों को पतित बनने की आदत क्यों डालते हो जबकि बाप 21 जन्मों के लिए पतित होने से बचाते हैं इसमें लोक लाज कुल की मर्यादा भी छोड़नी पड़े यह है बेहद की बात बैचलर्स तो सब धर्मों में बहुत रहते हैं परन्तु सेफटी से रहना जरा मुश्किल होता है फिर भी रावन राज में रहते हैं न विलायत में भी ऐसे बहुत मनुष्य शादी नहीं करते हैं फिर पिछाडी में कर लेते हैं कमपेनियन शिप के लिए क्रिमिनल आई से नहीं करते हैं ऐसे भी दुनिया में बहुत होते हैं पूरी संभाल करते हैं फिर जब मरते हैं तो कुछ उनको दे कर जाते हैं कुछ धर्माव लगा देते हैं ट्रस्ट बना कर जाते हैं विलायत में भी बड़े बड़े ट्रस्ट होते हैं जो फिर यहां भी मदद करते हैं यहां ऐसा ट्रस्ट नहीं होगा जो विलायत को भी मदद करें यहां तो गरीब लोग हैं क्या मदद करेंगे वहां तो उन्हों के पास पैसे बहुत हैं भारत तो गरीब है ना भारत वासियों की क्या हालत है भारत कितना सिर्टास था, कल की बात है, खुद भी कहते हैं तीन हजार वर्ज पहले पेराडाइस था, बाप ही बनाते हैं तुम जानते हो बाप कैसे उपर से नीचे आते हैं पतितों को पावन बनाने, वह है ही ग्यान का सागर पतित पावन सर्व का सदगती दाता, अर्थात सब को पावन बनाने वाला तुम बच्चे जानते हो, मेरी महमातों सब गाते हैं मैं यहाँ पतित दुनिया में ही आता हूँ, तुम को पावन बनाने तुम पावन बन जाते हो तो फिर पहले पहले पावन दुनिया में आते हो बहुत सुख उठाते हो फिर रावन राज में गिरते हो भल गाते तो हैं परमपिता परमात्मा ज्यान का सागर शांती का सागर पतित पावन है परन्तु पावन बनाने के लिए कब आएंगे ये कोई भी जानते ही नहीं है बाप कहते हैं तुम मेरी महमा करते हो न अब मैं आया हूँ तुमको अपना परचे दे रहा हूँ मैं हर पाँच हजार वर्स के बाद इस पुरुसोतम संगम युक पर आता हूँ कैसे आता हूँ वे भी समझाता हूँ चित्र भी है ब्रह्मा कोई सूच्म वतन में नहीं होता है ब्रह्मा यहाँ है और ब्रामण भी यहाँ है जिसको great great grand father कहा जाता है जिसका फिर सिज्रा बनता है मनुशिस रष्टी का सिज्रा तो प्रजा पिता ब्रह्मा से ही चलेगा न प्रजा पिता है तो जरूर उनकी प्रजा होगी कुख वन्शा वली तो होना सके जरूर एडप्टेड होंगे great great grandfather है तो जरूर adapt किया होगा तुम सब adapted बच्चे हो अभी तुम ब्रामण बने हो फिर तुमको देवता बनना है शूदर से ब्रामण फिर ब्रामण से देवता ये बाजोली का खेल है विराट रूप का भी चित्र है न वहां से सब को यहां आना है जरूर जब सब आजाते हैं फिर creator भी आते हैं वह creator director है एक्ट भी करते हैं बाप कहते हैं हे आत्माएं तुम मुझे जानते हो तुम आत्माएं मेरे सब बच्चे हो न तुमने पहले सत्यूग में शरीरधारी बन कितना अच्छा सुख का पार्ट बजाया फिर 84 जन्म बाद तुम कितना दुख में आ गए हो ड्रामा के creator, director producer होते हैं न यह है बेहद का ड्रामा बेहद ड्रामा को कोई भी जानते नहीं है भक्ती मार्ग में ऐसी ऐसी बातें बताते हैं जो मनुष्यों की बुद्धी में वही बैट गई है अब बाप केते हैं मीठे मीठे बच्चों ये सब भक्ती मार्ग के शास्त रहें भक्ती मार्ग की धेर सामगरी है जैसे बीज की सामगरी जाड़ है इतने छोटे बीज से जाड़ कितना अथा फैल जाता है भक्ति का भी इतना विस्तार है ज्ञान तो बीच है उसमें कोई भी सामगरी की दरकार नहीं रहती है बाप कहते हैं अपने को आत्मा समझ बाप को याद करो और कोई व्रत नेम नहीं है ये सब बंद हो जाता है तुमको सदगती मिल जाएगी फिर कोई बात की दरकार नहीं तुमने भी बहुत भक्ति की है उसका फल तुमको देने के लिए आया हूँ देवताएं शिवाले में थे न तब तो मंदिर में जाकर उन्हों की महमा गाते हैं अब बाप समझाते हैं मीठे मीठे बच्चों मैंने 5000 वर्स पहले भी तुमको समझाया था कि अपने को आत्मा समझो देखे सब संबंद चोड़ मुझे एक बाप को याद करो तो इस योग अगनी से तुम्हारे पाप भस्म हो जाएंगे बाप जो कुछ अभी समझाते हैं कल्प कल्प समझाते आए हैं गीता में भी कोई कोई अक्षर अच्छे हैं मन मना भवर्थात मुझे याद करो शिवाबा केते हैं मैं यहाँ आया हूँ किसके तन में आता हूँ वह भी बताता हूँ ब्रह्मा द्वारा सब वेदो शास्त्रों का सार तुमको सुनाता हूँ चित्र भी दिखाते हैं परंतु अर्थ नहीं समझते अभी तुम समझते हो शिवबावक कैसे ब्रह्मा तन द्वारा सब शाष्त्रों आधी का सार सुनाते हैं 84 जन्मों के ड्रामा का राज भी तुम को समझाते हैं इनके ही बहुत जन्मों के अंत में आता हूँ यही फिर पहले नंबर का प्रिंस बनते हैं फिर 84 जन्मों में आते हैं अच्छा मीठे मीठे सिकी लदे बच्चों प्रती मात पिता बाप दादा का याद प्यार और गुड मॉर्निंग रुहानी बाप की रुहानी बच्चों को नमस दे धारना के लिए मुख्यसार पहला इस रावन राज में रहते पतित लोकलाज कुल की मर्यादा को छोड़ बेहद बाप की बात माननी है ग्रस्त व्यभार में कमल फूल समान रहना है दूसरा इस वेराइटी विराट लीला को अच्छी तरह समझना है इसमें पाट बजाने वाली आत्मा निरलेप नहीं अच्छे बुरे कर्म करती और उसका फल पाती है इस राज को समझ कर स्रेष्ट कर्म करने है बरदान बाप के संसकारों को अपने ओरीजनल संसकार बनाने वाले शुब भावना शुब कामना धारी भव बाप के संसकारों को अपने ओरीजनल संसकार बनाने वाले शुब भावना शुब कामना धारी भव अभी तक कई बच्चों में फीलिंग के किनारा करने के परचिंतन करने वा सुनने के भिन भिन संसकार हैं जिन्हें कह देते हो कि क्या करें मेरे ये संसकार हैं ये मेरा शब्द ही पुरुसार्थ में ढीला करता है ये रावण की चीज है मेरी नहीं लिकिन जो बाप के संसकार है वही ब्रामणों के उरीजिनल संसकार है वह संसकार है विश्व कल्यान कारी शुब चिंतन धारी सबके प्रतिव शुब भावना शुब कामना धारी सिलोगन जिन में समर्थी है वही सर्व शक्तियों के खजाने का अधिकारी है अच्छा ओम शान्ती ओम शान्ती ओम शान्ती